देखिए आज का जो पहला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न क्या है देखिए, प्रश्न है दोस्तों, डॉक्यूमेंट में गणितीय चिन्हों एवं सूत्रों को इंसर्ट करने की सुविधा निम्नलिखित में से कौन देता है? आपको बताना है डॉक्यूमेंट में गणितीय चिन्हों एवं सूत्रों को इंसर्ट करने की सुविधा निम्नलिखित में से कौन देता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ऑब्जेक्ट देता है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में डेटा संग्रहित करने तथा गणना करने में नंबर सिस्टम का प्रयोग होता है। तो दोस्तों नंबर सिस्टम का प्रयोग बाइनरी होता है। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है एक सौ तैंतीस नंबर प्रश्न। कोई एक सेकंड, एक सेकंड दोस्तों, एक सौ तैंतीस नंबर देखिए प्रश्न है, कोई कंप्यूटर एनालॉग डेटा को पहचानने और समझे समझे इनके लिए पह, इनके लिए पहले उसे डिजिटल किया जाना होगा, है ना। इसी इसके लिए सबसे पहले उसको डिजिटल किया जाना होगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग जरूर लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि 20 प्रश्न में से कितना प्रश्न का आंसर आप लोग पहले से जानते थे। अगर आपका एग्जाम इस प्रकार से प्रश्न आता है तो आप कितना प्रश्न सॉल्व करके आएंगे, आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है देखिए, बीसीडी का पूरा नाम है, अब बताना है बीसीडी का पूरा नाम क्या होता है। तो दोस्तों बाइनरी कोडेड डेसिमल होता है। ऑप्शन नंबर जो है पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कॉडेक संबंधित है, ये किससे संबंधित है? तो दोस्तों कोडर और डिकोडर से संबंधित होता है। ऑप्शन नंबर जो है पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ छत्तीस नंबर प्रश्न, बिट निम्न में से किसका छोटा रूप है? बताना है बिट निम्न में से किसका छोटा रूप है? तो दोस्तों बाइनरी डिजिट का छोटा रूप है। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर पर किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है, एक बाइट बना होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आठ द्विआधारी अंकों का होता है। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, चार बिट्स का एक समूह एक डैश बनाता है। चार बिट्स का एक समूह एक क्या बनाता है दोस्तों? देखना है, ये बनाता है एक निबल, है ना, एक निबल बनाता है। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर होगा। अगला है, बिट का क्या मान होता है? बिट का मान क्या होता है? क्या दोस्तों बिट का मान जीरो और वन होता है। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, एक टेराबाइट किसके बराबर होता है? तो दोस्तों एक टेराबाइट दो का पावर बीस मेगाबाइट के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। एक टेराबाइट बराबर होगा दो का पावर बीस मेगाबाइट। नेक्स्ट हम आते हैं अगला प्रश्न पे। इकतालीस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, एक सौ इकतालीस। सिस्टम बस को तीन कार्यात्मक समूह में विभाजित किया गया है। निम्नलिखित में से सबसे उचित विकल्प चुनिए। सबसे उचित विकल्प चुनना है। पहला हम दोस्तों data data bus, address bus और कंट्रोल बस, यही तीनों हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है पहला वाला ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है एक सौ बयालीस नंबर प्रश्न। कंप्यूटर डैश एक प्रकार का मेलवेयर है जो स्वयं की एक कॉपी को किसी अन्य प्रोग्राम में डालकर अपने डालकर और दूसरे प्रोग्राम का हिस्सा बनकर फैलाता है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों वायरस। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाता है तो अपने आप अलग अलग फोल्डर बनने लगेगा, हैंग करने लगेगा कंप्यूटर लैपटॉप, ठीक है। आप लोग देखे ही होंगे अगर चलाते होंगे कंप्यूटर लैपटॉप तो, या फ़ोन भी चलाते होंगे तो आप लोग इस तरह होता होगा। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है तथा विभिन्न देशों में से सूचना संकलित संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में पहुंचाती है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसे निकनेट कहा जाता है। निकनेट ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है देखिए अगला नंबर, कंप्यूटर हैकर है। कंप्यूटर हैकर क्या है? तो पहला दिया हुआ है एक व्यक्ति जो कंप्यूटर को सुरक्षा सुरक्षा बनाए रखता है, हैकर है तो सुरक्षा कैसे बनाए रखेगा, गलत हो जाएगा। अगला है एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ को लाभ के दूषित इरादों से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता, यही सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, ठीक है। जो हैकर होता है वो थोड़ी सोचेगा, वो तो पालन नहीं करता सुरक्षा का, ठीक है, वो लाभ कमाने के चक्कर में ही रहता है, यानी बी वाला सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट है कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस है, तो दोस्तों कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस कंप्यूटर प्रोग्राम है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है कंप्यूटर को चलाने के लिए मूलभूत आवश्यकता क्या है? कंप्यूटर को चलाने के लिए मूलभूत आवश्यकता क्या है? तो दोस्तों मूलभूत आवश्यकता वो है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है देखिए, एक संगठन द्वारा उसके कर्मचारियों के लिए अन्य उपयोग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले निजी नेटवर्क को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों निजी नेटवर्क को इंट्रानेट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, यदि आप सिग्नल डिग्रेड किए बिना नेटवर्क की लेंथ बढ़ाना चाहते हैं तो आपको किसका यूज करना होगा, बताना आपको, तो किसका यूज करना होगा, तो यहाँ तो रिपीटर का यूज करना होगा। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा, डी। नेक्स्ट हम चलते हैं अगला प्रश्न पे। और दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और मैं चैनल में पहले बार आए होंगे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इस चैनल में हम बहुत ही शॉर्ट समय लेकर, यानी बहुत ही कम समय लेकर आप लोग हम प्रैक्टिस सेट करवाते हैं। कंप्यूटर का दोस्तों यहाँ पर हम लोग बीस प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और आपसे हम मात्र आठ मिनट का समय लेंगे, उसके बाद आपसे हम समय नहीं लेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास आठ मिनट नौ मिनट भी समय रहेगा तो आप लोग आराम से टेस्ट मार सकते हैं, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न क्या है, यह कंप्यूटरों और डिवाइसों का एक साथ कनेक्ट करने का एक कनेक्शन है। कौन है दोस्तों जो एक साथ कनेक्ट करने का कनेक्शन है? तो वह है नेटवर्क। ऑप्शन नंबर जो है ये राइट हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से वह व्यवस्था कौन है जो एक सर्वर को डाटा यूजर्स, ग्रुप, सुरक्षा एप्लीकेशन इत्यादि का प्रबंध न करने में मदद करती है, प्रबंध ना करने में मदद करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा network operating system. Option number जो है ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि ये सेट आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा, और अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.